नमस्कार मैं हूँ सूक्रती रॉय चाटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है मंगल ग्रह को देवताओं का सेना पती कहा गया है मंगल के राशी परिवर्तन से आम जीवन ही नहीं दुनिया भर के विभिन शेत्रों पर भी इसका असर होगा मंगल ग्रह 24 दिसंबर 2020 गुरुवार के दिन 11 बच कर 52 मिनट पर मीन राशी से निकल कर मेश राशी में प्रवेश करने वाला है मेश राशी मंगल के आधिपत्ति वाली राशी है ऐसे में आये जानते हैं कि मंगल के मेश राशी में प्रवेश करने से सभी राशियों पर क्या प्रभाव पड़ सकता है मंगल का राशी परिवर्तन मेश में ही होने वाला है आपके लिए ये समय उतार चड़ाव से भरा रहेगा आपके व्यवार में काफी बदलाव आजाएगा और आप में धैरी की कमी नज़र आएगी आपको शांत रहकर इस समय को पार करने की सलाह दी जाती है वैवाहिक जीवन में इस्तुती सामानिन नहीं रहेगी वही आर्थिक मामलों में बड़ा लाव मिलने वाला है व्रिशब राशी के जातक इस दोरान कुछ परिशान रह सकते हैं आपका बजट गड़बर हो सकता है बेफ़ुजूल के खर्चे आपकी परिशानी बढ़ा सकते हैं वही इस दोरान यात्रा करने का योग बन रहा है मिथोन राशी के लोगों के लिए ये समय काफी अच्छा रहने वाला है आपकी आर्थिक स्थती में बड़ा उच्छाल देखने को मिलेगा आए के नए स्त्रोतों से धन का अगमन होगा भविश के लिए भी बचत कर सकेंगे मंगल के राशी परिवर्तन से कर्क के जातकों को अच्छा लाब मिलेगा कामकाज के शेत्र में आपको प्रमोशन बल सकता है समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा वही सिंग राशी के जातकों को अपने सेहत को लेकर सावधान रहना चाहिए आपके लिए लापरवाही नुकसान दायक साबत हो सकती है जीवन साथी का स्वास्त भी कुछ खास नहीं रहेगा धन की प्राप्ती होने की संभाबना है नौकरी पेशा जातकों के लिए समय काफी शुब रहेगा आप आगे भी इसी तरह मेहनत करते रहें और आपको प्रमोशन मल सकता है जीवन साथी के सेहत से जुड़ी किसी पुरानी समस्या से जूज रहे हैं तो इस दोरान आपको काफी राहत मिलेगी व्रिश्यक राशी के लोगों के लिए समय शुब रहेगा आर्थिक स्थिती पहले की तुलुना में बहतर होगी आपको अपनी मेहनत का उच्चे तुफल मिलेगा इस राशी के लोगों के लिए समय सामाने रहेगा पारिवारे के जीवन में कुछ मुश्किले आ सकती है वैवाहिक लोगों के लिए यवधी काफी अच्छी रही दी मकर राशी के जातक इस दौरान नए घर अत्वा प्रोपर्टी में निवेश कर सकते हैं बेवक्त से आपके घर लेने की इच्छा पूरी हो सकती है कुमबराशी के लोगों के लिए समय काफी फलदाई है नौकरी के शेत्र में आपको बड़ा लाब मिलेगा अटके हुए काम भी पूरे हो सकते हैं विश्वास बढ़ेगा और सकारात्मक्ता का एहसास होगा आर्तिक स्तिती काफी मजबूत होगी आए कि अलग अलग स्त्रोतों से आपको धन मिलेगा किसी बात को लेकर चिंता होगी मगर आपकी समस्दारी से समस्या का हल निकल जाएगा उमीद करती हूँ कि आपको ये विडियो पसंद आया होगा विडियो को लाइक और शेर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें